सब लोग चैट बॉक्स में लिखेंगे से 402 का नाम या घर पर जोड़ से चटला के बोलेंगे से 402 का नाम सर क्या है से 402 का नाम audit considerations relating to entity using service organization यानि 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 अपन किसकी service को यूज कर रहे हैं service organization की service को यूज कर रहे हैं service organization की service को use कर रहे हैं सरुतरपना давно किछा देखा था पता है दो तरगी entity होती है देखो दो तरगी entity होती है एक होती है user entity एक होती है service organization अब service organization के नाम में की रहे हैं सब लोग दर ध्यान से ध्यान लगा के देखो अब सुनो मेरी बात को, chatbox वालो, ध्यान चे ध्यान लगा के देखो, बड़े ध्यान चे देखना है इसको, मज़ा आएगा आपको सुना, सुन लो, एक होती है user entity, एक होती है service organization, sir, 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 service organization, service देती है, ठीक है, इसलिए उसका नाम क्या है service organization, user entity, service लेती है, यानि वो use करती है, इसलिए तो उसका नाम है user entity, वो use करती है, ठीक है, अब आसान सा difference, user entity का auditor कौन होता है, user auditor, वाह, service organization का auditor कौन होता है, service auditor, वाह, ये तो एकदम कितना easy था, बहुत जब पढ़ता स्तीजी था, इने बोला, ये तो बहुत जब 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 आईजी था, अब, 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 अपना काम करवार ही है, service organization से, यानि, a limited क्या होगी, इस case में, user entity हो गई, मैंने बोला, हाँ sir, CA, SRL जो था, वो user auditor था, यानि, वो a limited का auditor था, ठीक है, अब, दो question अपनने पड़े थे, क्या था, he wants to obtain understanding, हमारी user auditor को क्या obtain करनी है, understanding of how a limited is using SO services, यानि, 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 या है न, वो service organization की service को कैसे ले रही है, इसमें, क्या understanding obtain करनी पड़ेगी, हमारे user auditor को, एक बात बड़े ध्यान से समझना, सुन लो, सुन लो, एक होता है, SAE 3402, और एक होता है, SAE 3402, दोनों में common कैसर, 402, 402, दोनों में क्या है न, common, लेकिन, SAE 402 बात करता है, user auditor की, और SAE 3 402 बात करता है, service auditor की, समझ लो, मेरी बात को, मैंने बुला, हाँ, समझ गये, यानि, पूरे SAE 402 में, मैं तुम को जब बात करूँगा, तो user auditor के नजरी से बात करूँगा, user auditor कौन सा, user entity का auditor, user auditor कौन सा, user entity का auditor, अब बात को बड़े ध्यान से समझना, अब ये question को देखना, एक A limited है, वो क्या यान user entity है? यानि वो service को क्या कर रही है? यूज कर रही है, ठीक है? service organization service दे रही है, अब CA SRL को है? वो A limited का auditor है, यानि वो कौन है? user auditor है, को है? user auditor है, पूरा SA刃 से तो किसके साब से? user auditor के साब से, he wants to obtain understanding, तो उसको understanding उतेनी करना है, determ competed है? या जो A limited है, वो क प्रिकॉशन्स लेने पड़ेगी यानि दोनों का अंसर एकी होगा सर दोनों का अंसर एकी होगा यूजर ओड़ेटर को क्या अंडस्टेनिंग अप्टेन करनी पड़ेगी यूजर ओड़ेटर को क्या प्रिकॉशन्स लेने पड़ेगी दोनों का अंसर एकी होगा पता इसका टेकनिक क्या था याद करो याद करो याद करो और chat box में दखो प्या service क्या service के साथ कितनी बड़ी सर्विस कितनी मिलती जूलती सर्विस और क्या रिष्टा है क्या सर्विस importance of service effect of service याद यह पहला point था फिर दूसरा तीसरा चौता क्या था कितनी बड़ी सर्विस कितनी मिलती जूलती सर्विस और क्या रिष्टा है वापस क्या सर्विस importance of service effect of service कितनी बड़ी सर्विस कितनी मिलती जुलती सर्विस क्या रिष्टा है इसा अपने कल याद किया था कि आपको याद हो तो मैंने बोला हमां सर्विस बोले तो nature of service यानि की कौन सा काम है जो service organization दे रहा है और user entity अपनी जो ले रही है थी कि क्या काम क्या था वो कौन सी service थी उसके बाद importance of service का क्या मतलब था significance of service और क्या था effect of service तो वही था effect on internal control यह पना पहला point था दूसरा क्या था कितनी बड़ी service बड़ी बोले तो materiality यानि nature and materiality of transactions फिर कितनी मिलती जुलती service यानि degree of interaction between the activities of service organization and user entity यानि user entity का काम और service organization का काम कितना मिलता जुलता है आ ठीक है और क्या रिष्टा है बोले तो nature of relationship between service organization and user entity रिष्टा बोले तो relationship यापने memory techniques से इसको याद किया था मैंने बोला हां सर याद किया था मजा आया था पने को उसके बाद उसके बाद उसके बाद आर relevant to audit of user entities financial statements मैंने क्या बोला था 20 प्रकार कीकी servius होगी सर जी 20 मेरे लिए सारी काम की यह क्या मैंने बोला नहीं मेरे लिए खाली 5 प्रकार की financial services काम किये यानि service organization तो 20 प्रकर की service देगा मेरे लिए सारी काम की नहीं है 15 तो मेरे लिए irrelevant है खली 5 financial service मेरे लिए काम किये ठीक है financial service यहां पर वही था services of service organization वो relevant है पता है कब relevant है अगर तो वो user entity के information system का part बन रही है ठीक है अगर इतनी भारी language में सको नहीं समझना तो खली बात समझो मेरे financial services ही मेर बने काम किये इसका memory technique क्या था cops procedures क्या था cops procedures या अपने को yes exactly cops ग्रेट हेमन शर्मा ग्रेट अनुज क्या था cops procedure cops procedure sir financial services सब बात समझो cops में C किसके लिए था controls for journal entries ठीक है इसमें सारी journal entry आगे standard वाली भी आगई और non standard वाली भी आगे C पर क्या था operations बोले तो PNL क्या PNL financials related है क्या मैंने बोला हाँ तो वो financial service में आ गए यानी class of transactions in user entities operations यानी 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 PNL में आने वाले सारे transactions ठीक है यह था अपना दूसरा फिर cops procedure में P देको C हो गया controls for journal entries वाला O हो गया operations वाला P क्या आया था FR process पता है पर ने 11-12 में पुड़ा प्रोसेस पड़ा था कि पहले journal entry होगी फिर अगरा चप्टर तुमको ledger का चप्टर था फिर subsidiary book का चप्टर था cash book का अलग चप्टर था trial balance था PNL balance एट ऐसा बनती थ ने तो वो भी financial related है तो ठीक है cops का वो गया P फिर S, S for क्या आता था याद है अपने को information system यानि कि telly क्या telly financial से related है क्या मैंने बुला हाँ sir telly financial से related है अपने financial system से तो वो भी financial service में आ गया how user entities information system captures the events समझ दो मेरी बात को मैंने बुला हाँ sir समझ गया बढ़िया तरीक से information system या चाहे वो manual वाले का करने पड़ा था procedure चाहे IT वाले हो procedures चाहे manual वाले हो याद है अपने cops procedure हो गया था यहाँ सर्याद आ गया मेरको तो क्या करना है मेरे लिए सारी service relevant है क्या कौन सी services relevant है what services of service organization है relevant मैं बोला खाली cops procedures वाली service relevant है cops बोले तो controls for journal entries C फिर operations यानि class of transactions in user entities operations फिर P पेर करने के लिए user entity का financial statements वही जो मैंने बोला journal ledger बगेरा बगेरा फिर S, S for क्या information system बोले तो telly ठीक है how user entities information system captures events और procedures प्रोसीजर में दोनों आ गए IT वाले भी आगे manual वाले भी आगे अब type 1 type 2 report की बात आ रही ही type 1 type 2 report मैंने क्या बोला था इसके बहुत कम चांसे से पूछ type 1 report के क्या था पता है देखो type 1 report मैंने क्या बता था type 1 type 2 report सर्विस organization किस प्रकार से काम कर रही है वो service auditor देखेगा और service auditor ये type 1 type 2 report किसको देगा न user auditor को देगा ठीक है मैंने बोला हाँ अब ये ऐसे चार्स तो किसके नजरिये से पूरा पूरा यूजर अजरिये से है अब type 1 यजित में पता है क्या रहा था यह था क्यों बना रहा है सर्ष और्टर को बना रहा है पर वं देगा। को बार में user orator को देगा तो service orator पता है क्या देखेगा देखो type 1 report में क्या क्या आएगा service organization का management यानि service organization में जो code suit वाले लोग है न वो बोले हमारा system कैसा है control objectives कैसा है controls कैसा है बोले तो SEC कैसे है एक specified date पे मैंने आपको याद भी कराया था type 1 one क्या होती है date तो इधर क्या आएगा date आएगा ठीक है और इन सब पे हमारा service orator क्या देगा reasonable assurance देगा नीचे का आपने card दिया था ठीक है इन सब पे क्या देगा reasonable assurance देगा हमारा service orator क्योंकि absolute assurance तो कौन दे सकता है खाली भगवान श्रीक्रिशना दे सकते है ठीक है फिर अपने क्या पड़ा था type 2 report type 2 report type 2 report का दूसरा नाम क्या होता है report on description design and operating effectiveness क्यों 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 operating effectiveness extra होती है type 2 report में अगर आपको याद हो तो मैंने बोला हाँ देखो same चीज इधर थी सर उपर भी क्या था service organization का management किसकी बात करता है SEC की बात करता है same चीज दर है देखो system control objectives control मैंने बोला हासन लेकिन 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 इधर एक चीज अलग है क्या है यह period की बात करता है किसकी बात करता है period की बात करता है कल मैंने आपको बजाया था तीन difference होते है in total type 1 और type 2 report में तीन difference होते है पहला type 1 किसकी बात करता है एक की type 1 1 क्या बोल रहा है date तो वो date की बात करता है type 2 किसकी बात करता है period की बात करता है यह था पहला difference दूसरा difference type 1 जो है न वो operating effectiveness की बात में करता है type 2 operating effectiveness की बात करता है ठीक है और तीसरे डिफरेंस पर आता हूँ देखो अभी अपने उपर टाइप 1 रिपोट में क्या पढ़ रहा था कि सर्विस और जो है रीजनेबल एस्वरेंस देगा इन सारी बातों पर मैंने बोला हाँ इन सारी बातों पर देगा ही लेकिन टाइप 2 में किसके उपर देग अगर यूजर ऑडिटर से बढ़िया वाली रिपोट मंगा रहा था कौन सी टाइप 1 डाइप 2 ठीक है यहां तो मैं खुद जा रहा था या मैं विजिट कर रहा था सर्विस और्गनाइज़ेशन में प्रोसुजर परफॉर्म करने के लिए ठीक है फिर अपनने पड़ था पॉस्टर नमबर 6 रिपोर्टिंग कैसे होगी इसमें पता मैंने क्या बोला था यूजर ओडिटर जो ह इन लोगों ने कर रखा है पता है कबी नहीं मिलेगा देखो मैंने टाइप न प्रिपोर्ट भूर्ट मंगाई थी मैंने बोला हाँ, इदर देखो, पर ने चार तीज़े करी थी, मैंने बोला था, देखो देखो, मैंने क्या बोला था, या तो मैं report मंगाऊंगा, type and type report, या तो मैं phone गुमाऊंगा, या तो मैं खुद जाऊंगा, किसी और को भेज़ँगा, ये सब करने के बावजूद भी, अ यानि जब clean opinion देने की बारी आई तो user auditor ने क्या बोला न सारा credit खुद ले लिया service auditor का जिक्र किया ही नहीं याद है अपने बढ़ा था user auditor ने सारा credit खुद ले लिया तो तो उसको refer करना पड़ेगा यानि क्या लिखा था अगर तो law regulation ने बोड़ा refer कर तो करना पड़ेगा लेकिन उस particular case में आपको ये भी reference देना पड़ेगा कि user auditor की जिम्मेदारी कम नहीं होती है बहले मैं reference देना हूँ service auditor का service auditor ने बहले काम किया है लेकिन user auditor की responsibility जो है वो कम नहीं होती है या तो अगर modified opinion आया न और वो reference देना जरूरी था वो modification को समझने के लिए तो उस particular case में भी reference आ रहा है service auditor का लेकिन user auditor की जिम्मेदारी कम नहीं होती है या आपको reference देना पड़ेगा या अपनने पड़ा था उसके बाद type 1, type 2, report तो यूज करते बद क्या करना है देखो type 1, type 2, report से या फायदा होता है user auditor की understanding बढ़ती है यााद थी हरे धी उसके लिए उसको दो चीज़े करने याद आदें यह एक यह थी इसमें क्या देख चेक करना था अपने सर्विस ओडिटर का कंपिटेंच और सर्विस ओड़िटर का इंडिपेंटन्स देखना था कि जो रिपोट बना के तुम मेरे को दे रहे हो करेगा सबसे बढ़े उसकी अंडरस्टेंग बढ़ेगी वह देखेगा कि सफिशन एप्रप्रप्रेट एविदेंस मिल रहा है नहीं मिल रहा है वो कैसे करेगा कि एड टी यहां फॉर पीरड जो मेरे को मिली है रिपोर्ट वह एड देट थी हैं पीरड थी एड लेट होगी तो कौनसी होगी type 1 report, for period होगी तो वो कौनसी होगी type 2 report, इधर कुछ भी लिख सकते हो check whether the design description of controls बराबर था की नहीं था देख है, उसके बाद, check करने audit evidence sufficient appropriate थे की नहीं थे, और उसके बाद complementary user entity controls, जाद है अपने पड़े थे complementary user entity controls वो होते हैं, जो कि service organization assume करता है, कि ये तो basic controller user entity ने लगाई ही होंगे न, ठीक है, तो check करना है कि वो complementary user entity controls relevant थे, और अगर तो हाँ, तो सच में user entity ने लगाई थे, उन लोग ने तो बोल दिया service organization ने, कि user entity ने लगाई ही होंगे, पर सच में लगाई थे या नहीं लगाई थे, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है, मैंने बोला, हाँ सर, मेरे को आपकी बात समझ में आ रही है, कि complementary user entity controls की definition थी, खाली पढ़ने के लिए, उसके बाद अगला question कहा था, test of controls का था, जब user auditor expect कर रहा है, कि control and service organization are effective, he obtained sufficient appropriate audit evidence of operating effectiveness, sir operating effectiveness मैंने को चेक करना था, operating effectiveness है निकि मैंको फट्टा-फट से chat box में लिखके बताना, type 1 report की बात चल रही है, यह type 2 report की बात चल रही है, जल्दी से बताना, जल्दी से मैंको बताना, क्या लिखा हुआ है, वैं user auditor expects control set service organization operational effective, यानि user auditor क्या बोल रहा है कि मैंको देखना है, कि जो control चाने service organization में, वो बराबर है या बराबर नहीं है, तो उसको क्या check करना पड़े तो operating effectiveness से एक करनी पड़ेगी, तो operating effectiveness, तुमको question दिखाना, test of control, तो तुमको पता चल जाना चाहिए कि type 2 report की बात करना है, exactly type 2 report की, तो कि पता है, TOC and its results किस में आ रहे थे, type 2 report में यह आ रहे थे, ठीक है, मैंने का बोला था, देखो, उपर अपने का बोला था, report मंगाओ, phone गुमाओ, खुद जाओ, किसी और को भीज़ो, तो मैंने बोले, मैं खुद परफॉर्म करूँगा, test of control, या मैं किसी और auditor को भीज़ूँगा, test of control करने के लिए, test of control क्यों बात कर रहे हो, question में तुमको specifically बोले का test of control, ठीक है, अब अगर type 2 report है, क्यों, sir, क्योंकि ये period पर ही होती है, पर इन लोगों ने लिखा था, तो अकर ने ये point लिख दिया, technical ये point उनको डालना ही नहीं चाहिए, क्योंकि हमेशे क्या होता है, for period ही होता है, ये एक point था परने जो याद किया था, फिर मैं को क्या check करने थी थी न, adequacy of time period of TOC and time elapsed since TOC, यानि TOC कब तक चल रहा है, उसका time period क्या है, और आखरी बार TOC कब हुआ था वो, time period और time elapsed, ठीक है, उसके बाद, check करना है, वही वाला point, complimentary user entity control, उस रेलेमेंट है, और अगर तो हाँ तो सच में इंप्लिमेंट हुए है कि न हुए, और मैं को चेक करना है कि वह जो TOC थे न, वो relevant to assertions थे, या relevant to assertions नहीं थे, याद है, यह अपना SAE 402 था, मज़ा है कि नहीं, मज़ा है, जल्दी से बत, यह किया, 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 आओ, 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 SAE 3402 को एकडम crystal clear करने, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, एकडम पपू, एकडम पपू, SAE यह तो थालतु में, इसकी हवा बना के रखी market में, आओ फटाफट से, SAE 3402 को शुरू करते है, SAE 3402, सब लोग, सब लोग, सब लोग, चैड़ बुक्स में क्या बोलेंगे, SAE 3402, एकडम ही easy है, एकडम ही, tension देने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ज़्यादा easy है, पता नहीं को market में सब डरते रहते हैं, आओ फटाफट से, इसको अपन चालू करते हैं, देखो, एक होती है, service organization, आओ फटाफट से, इसका revision कर रहा हूँ, एक होती ही, service organization, जिसका auditor होता है, service auditor, वा, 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 एक होती है, user entity, जिसको audit करता है, हमारा user auditor, अरे, वा, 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 service organization का service auditor, user entity का user auditor, इतनी बात पता चलती है, मैंने बोला, करने के यूज करती है मैंने बोला हासर समझ गए सर्विस ऑर्गिनाइजेशन के इंटरनल कंट्रोल पे रिपोर्ट बनाएगा उसका सर्विस ओडिटर और देगा वो किसको यूजर ओडिटर को इस रिपोर्ट को पता है क्या बोलते है टाइप वन रिपोर्ट टाइप टू क्या आपको याद आया क्या आपके दिमाग के तार खुले की नहीं खुले बस यही थे बेसिक्स ओफ से 3402 अब अपन रेडी हैं से 3402 का धमाके दर रिविजन करने के लिए फटा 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 से सब लोग चैट बोक्स में लिखेंगे से 3402 का नाम या घर पे जोड़ से सर्विस औरगिनाइजिशन सर एश्वारेंज रिपोर्ट का प्रियुक्त का नहीं क्योंकि हम से पढ़ रहे हैं स्टेंडर और एश्वारेंज से एंगेजमेंट्स ठीक है मैंने बोला हां सर समझ गे ओन चैट सर्विस औरगिनाइजिशन यानि मेरे को इंटरनल काहा के दे आए क्या तुमको बात पता चलती है मैंने बोला हां सर बात पता चलती है सर टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट के डिफरेंज समझा दूंगा देखो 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 टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट के तीन डिफरेंज तुम ही मेरे को बताओगे पहला टाइप वन जो कि वो एक होती है भाई, डेट एक होती है, type 2 किसके बत करती है, period की, वावावा सर, जबर्दस, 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 दूसरा, type 2 report पता है, operating effectiveness की भी बात करता है, भाईयों, जो कि type 1 report करता ही नहीं है, और type 2 report में reasonable assurance किसके बार में देता हूँ, पता हूँ, TOC ended results, TOC ended results, क क्या था, आओ फटाफट से आओ, तुमको ऐसा नहीं लगना जाए कि भाई, हम तो देखी नहीं रह, हम लोग देखेंगे, essay 402 में से देखेंगे, डबल डबल जगर से अपन नहीं देखेंगे, ठीके, ऐसा नहीं करेंगे, essay 402 में से भी देख लिया, essay 3402 में से भी देख पोपट लाल वाली हरकते अपन नहीं करते ठीक है मैंने बोला हाँ टाइप 1 रिपोर्ट में description by management of कौन अब ये service organization का देखना है internal control किसका check करना है service organization का क्या पता है SCC सब लोग chat box भढ़ देंगे SCC बोले तो system कैसा है control objective कैसे control कैसे है ठीक है मैंने बोला हाँ सब लोग chat box में वापस भढ़ देंगे SCC उसका वापस है design implementation लेकिन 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 कब period भाईयों type 2 में period ये देखो ये आपने card दिया था चलने का लिए सब ठाठ ठाठ क्या बोल रहाँ period period दूसरा इदर किसकी बत करनी है operating effectiveness की भी बात करनी है और reasonable assurance दर भी मैं दूंगा जैसे type 1 में दे रहा था क्या आपको बात पता चलती है नहीं पता चलती है मैंने बोला बिल्कुल अच्छी तरीके से पता चलती है क्या तुमको मज़ा आया या मज़ा नहीं आया मैंने बोला हां मज़ा आ गया यहां तक तो अग यह engagement को कैसे प्रोसीड करेंगे मैंने बोला एकदम जनरल अंसर लेके चलने का भाई तुमारे limited दिमाग में तो कितने subject गुसा होगे कितने caution गुसा होगे एकदम ही normal जो अभी तक अपनने पड़ा ऐसे 210 में acceptance अपनने पड़ा मैंने बोला हां ऐसे 320 की materiality वाली बात लेली मैंने बोला हां system control, control objectives के 3 point ले लेने के operating effectiveness ले लेने का type 2 report में क्या बात पता जलती ही मैंने बोला हां हो गए 4-5 point बस वही तो उन लोग ने किया देखलो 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 एक लेली आ देखलो इन लोग ने point compliance with ethical requirements जो अपनने SQC1 में नहीं पड़ते ethical requirements हा SQC1 का चलो एक point बना दिया कोई tension नहीं है उसके बाद acceptance का एक point बना दिया जो S210 में acceptance मैं आता है मैंने बोला ठीक है चलो उसका सा एक point मैंoder इंगे RCCब बियो सिस्टम कैसा का है control कैसा है control objective कैसे उस पë भी तुम्हाइक कैसा है 같아서 अगला अगला इस पे बन सकता है अलग से सवाल और यह तुमको सता सकता है एक्जाम में अलग से कौशन किस पर बनेगा अगला यह तो मैंने अगला है इस पाइज है अगल रही भी देख लेख देख के दे रहा था देख लिए प्सक्राइब मैं उसको बार-बार re-affirm कर रहा था कि मेरा system बहुत अच्छा है आए बहुत अच्छा लड़का हूं मैं बहुत अच्छा लड़का हूं मैं उसको बोल रहा था कि देख ले मेरा phone मैंने तरहसे कुछ भी छुपाया नीए देख ले मेरे सारी information देख ले तेरको और किसी लड़की का नंबर नी मिलगा मेरे फोन में तरको किसी भी दूसरी लड़की का नंबर नी मिलगा मेरी जिंदगी में खाली तू यह मैंने उसको बताया था और मैंने डिस्क्लोज किया था मैंने उसको क्या था मैं उसको डिस्क्लोज किया था नॉन क पिछले ही हफते तेरा फोन का पासवर्ड खोला था, तो मैंने देखो, कांड किया तो सामने से बोल दिया, कांड किया था, non-compliance किया था, सामने से बोल दिया, ठीक है, कुछ दिक्कत है थी, तो सामने से बता दी थी, क्या आपको बात पाई चलती है, design deficiencies in control, internal control में कुछ दिक्कत है हो, तो सामने से बता दो, सामने से बता दो, instances where controls not operated, मैंने बोला भई, ऐसे तो नहीं चलेगा, ऐसे तो अपना रिष्टा क्या है, operate नहीं होने वाला, क्योंकि आगे चलके, subsequent events ये दिक्कत आएगी, अगर ऐसा ही चलता रहा ना, तो आगे चलके service auditor को बता है क्या, re-fm करेगा assertion, accompanying description of system में, उसको re-fm करना था न, मेरा system अच्छा है, तो यहाँ पर भी, जो service organization का management है, वो re-fm करेगा, कि भाई, system हमारा अच्छा है, क्या है, system हमारा अच्छा है, re-fm करेगा system के बारे में, system के बारे में, system के बारे में, system के बारे में, उसके बाद, there it is provided service auditor with all info, मैंने बता दिया था न, कि देख ले मेरा phone, मेरे phone में किसी भी लड़की का number नहीं, तेरे लवा, किसी भी लड़की का number नहीं, बस वही बोल रहा है, all information का, मैंने तरको क्या दे दिया है, access दे दिया है, मैंने तरको all information और access दे दिया ह तो मैंने बोल दिया था, तो ये लोग भी सामने से बोल देंगे, कोच भी design deficiencies in internal control में, मैंने उसको बोल दिया था, देखो ये बोल देंगे, design deficiencies in controls, मैंने बोल था, दिक्कत हैंगी रिष्टे में, तो ये, instances where controls not operated as described, ये controls operate नहीं कर रहे अच्छे से, ऐसा कौन बोल देगा, management of service organization बोल देगा, service auditor तो, मैंने बोल था, रिष्टा ऐसे operate नहीं करेगा, तो ये लोग भी बोल देंगे, control ऐसे operate नहीं करेंगे, और कोई भी subsequent event होंगे तो बोल देगा, क्या, नीचे का भले card देना, कोई भी subsequent event होंगे तो बोल देगा, यानि मैने बोल था, subsequently भर तो ये sequence event दे दिए, क्या पता चला, memory trick, जल्वी से मेरे को बताना, एकदम generalized, कुछ, इसमें कुछ, हाड दिमाग लगाने जैसा हुआ नहीं, अपना, हाँ सर, एकदम generalized था, कुछ, एकदम दिमाग लगाने जैसा हुआ नहीं, फिर, elements of report, elements of report, मैंने बोल दुनिया की, दुनिया की, इस दुनिया जहान की संसार की, कोई भी report हो, पहले दो point हो, आखरी तीन point किसी का बाप नहीं बदल सकता, किसी का बाप नहीं बदल सकता, सर, किसी का बाप नहीं बदल सकता, पहले दो point का है, title address, बात पता चलती ही, मैंने बोला, हाँ, आखरी तीन point क्या है, सर, date, place, signature, एक statement मार के आ जाना, देखो बीट में जन्रलाइस पॉंट अपने उठा है, मैंने बोलता है, SCC के तो खुछ से ही पॉंट बना देना, ये पूरे चप्टर में SCC के हर जगा पॉंट चेप के आ जाना, अभी उपर भी अपने चेप है थे, हाँ, उपरेटिंग एफेक्टिवन इसका चेप देना, टाइप 2 रिपोर्ट में, मैंने बोला, हाँ, सब चेप देंगे, कोई टेंशन नहीं है, फिर दिक्या लिखना, देखो टाइप 1 रिपोर्ट में ऑपरेटिंग एफेक्टिवनेस की बात ही नहीं होती, इसलिए मैं ओपीना नहीं देँगा, जायर सी बा सब्सक्राइप 2 रिपोर्ट के किसमें ऑपरेटिंग एफेक्टिवनेस, जाधा टेंशन नहीं की जरूरत नहीं है, जन्रलाइज लेकर के चलना है, और देखो, फिर यह बाला, स्टेटमेंट की यह, जो मैं बना रहा हूं किसके लिए, टाइप 1 रिपोर्ट खाली किसके ल सब्सक्राइब नहीं, नो, नो, बात पर चलती है, मैंने बुल आहां, 3-4 पॉइंट अपन ने बीच में से उठाये थे, कोछ SS लोड लेने वाली बात नहीं, कैसे 3-4 पॉइंट की, मैंने बुल आहां, दूसरा बोल दियो जन्रल पबिलिक के लिए नहीं, किसके लिए, पॉजिटिव फॉर्म में जाएगी हो गए तीन पॉइंट अपने बस कोई टेंशन लेने की ज़रूरत है यह नहीं और उपर के दो और नीचे के तीन हो तो सहीं ही रहते ही है ठीक है बात पर जलती है और यह देखो यह वाला पॉइंट भी सब में कॉमन है कि स्टेट्मेंट की एंगेजमेंट कैसे हुए ऐसे ही 3402 के हिसाब से हुआ है ठीक है मैंने बोल दिया हाँ कोई टेंशन नहीं है कोई टेंशन नहीं है अगला हाता है modified opinion यह भी बहुत इजी था सर यह भी बहुत इजी था मैंने क्या बोला था SCC प्लस operating effectiveness में अगर गडबढ निकले अगर यह गंदे हो न तब आईगी modified report प्लस sufficient appropriate audit evidence ना मिले तब आईगी modified report वाह यह तो बहुत इजी यह देखो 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 modified report और अगर तो sufficient appropriate audit evidence नहीं मिल रहा है यानि लिखा है service auditor unable to obtain sufficient appropriate evidence तो क्या आईगी modified report और modified report दोगे तो हवा में दोगे क्या कि reason बता होगे मैंने बहुत आपको मेरी बात समझ में आती है या आपको मेरी बात सर की उपर से जाती ही मैंने बहुत अच्छी तरीके समझ में आती ह जो SEC operating effectiveness अपना चल रहा है ना उसको ही दिमाग में रखना है पूरे चप्टर में ठीक है मैंने बोला हां सब्सक्रिशन अप्रोप्रेट और डेविडिंस नहीं मिल रहे तो मैं क्या दे दूंगा और रीजन भी बताना और SEC operating effectiveness अच्छे नहीं है तब भी मैं काया दे दूंगा इसको लिखेंगे कैसे तो मैंने बुला देखो सर जो मैं सर्विस ऑर्गिनाइजिशन काया दे मैंने बताती है जो डिस्क्रिप्शन है वो प्रेजेंट नहीं कर रहा है सिस्टम को इस डिजैन को लगना SEC operating effectiveness अच्छा नहीं है तो सब में नौट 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 चिपका देना ठीक है कि does not operate effectively operating effectiveness अपन बोलते है न तो controls does not operate effectively in case of type 2 report बात पता चलती है मैंने बोला हाँ सर पता चलती है पता चलती है पता चलता अरे वो तो अपन S402 से पढ़ते हुए आरे तो बहुत इसी अब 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 कल पता अपने डांडिया खेल था अपने डांडिया तो आखर लग pson ni कोंों से कंत्रोल करने कई से कंट्रोल नहीं है अगर डी शंट्री अनल्यंद है-अगर लुक मेरेतों अगर डीवीशन से ने डीवीशन से ने डीवीशन में बताना पड़ेगा कि बहुत ना सेंपला साइज आपने लिया था एपने डीवीशन सेंचे अपने रिक्से कंट्रोल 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 का इसे कंट्रोल से कंट्रोल speakers से वाला पड़ाना जो साइज और बताना पड़ीशन जलदी से बताना और डॉक्यूमेंटेशन बाइ सेर्विस औरिटर अपने देख लिया थे हैं में डॉक्यूमेंटेशन बाइ सेर्विस औरिटर जिसको 100% कवरेज करके चलना था लोग डॉक्यूमेंटेशन को को भी गड़ल अच्छा से NTE of procedure, results of procedure, significant matters जो कि इतना important नहीं था examination point of procedure